इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Pioneer Pharma Acid Benzoicum Globules Pellet Multidose Pills एक प्रभावी होम्योपैथिक उपचार है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से मूत्र विकारों से जुड़े गठिया और गठिया के प्रबंधन के लिए किया जाता है। ये दबी हुई गोनोरिया और सिफिलिस की स्थितियों का प्रबंधन करता है और विभिन्न मांसपेशियों के जोड़ों में दर्द से राहत देता है। इसका उपयोग कलाइयों और ऊबड़-खाबड़ पैर की उंगलियों की सूजन को प्रबंधित करने के लिए भी किया जाता है। मूत्र संबंधी विकार जैसे पेशाब का रंग खराब होना और दुर्गंध आना बेंजोइक के उपयोग से ठीक हो जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह मूत्राशय की सूजन जैसे मूत्र विकारों को ठीक करने में मदद करता है। दो, ये पेशाब करने में दर्द और बार-बार पेशाब करने की इच्छा की स्थिति से भी राहत देता है। तीन, ये दुर्गंध के साथ मूत्र के रंग में बदलाव को ठीक करने में मदद कर सकता है। चार, ये रक्त में यूरिक एसिड की मात्रा को भी कम करता है और गुर्दे की शूल से जुड़े लक्षणों को नियंत्रित करता है। पाँच, इसका उपयोग आमवाती और गठिया दर्द के प्रबंधन के लिए किया जा सकता है। छह, इसका उपयोग दर्दनाक सिरदर्द से राहत पाने के लिए भी किया जाता है, विशेष रूप से सिर के सामने और किनारे पर। सात, यह मुंह के छालों को ठीक करने में मदद करता है और गले की खराश से राहत दिलाता है। आठ, ये पाचन संबंधी विकारों को भी ठीक करता है और दस्त के प्रबंधन में सहायक है। नौ, इसका श्वसन तंत्र पर उल्लेखनीय प्रभाव पड़ता है और टॉन्सिलिटिस के साथ साथ ऐंठन वाली खांसी को भी नियंत्रित करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।